Hello everyone, welcome to StudyIQ. So friends, welcome to the series of gc leong. आज हम gc leong के लेक्स के बारे में पढ़ेंगे, मतलब चैप्टर आपका रहने वाला है लेक्स के ऊपर डिस्कशन होगी। तो लेक्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे तो थोड़ा जान लेते हैं पहले कि लेक्स क्या होती है। चलिए फिर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि लेक्स क्या है, कैसे फॉर्म होती है, किस टाइप का लैंड फॉर्म है, कहाँ कहाँ पे फॉर्म बेसिकली हो जाता है, इन सब के बारे में लेक्स के चैप्टर के अंदर हम जानने की कोशिश करेंगे। लेक्स तो काफ़ी सारे लोगों ने देखी भी होगी और बेसिकली जब हम बात करते हैं लेक्स के ऊपर तो एक चीज़ इंपॉर्टेंट आ जाती है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट वाटर सोर्स की तरह भी लेक्स काम करती हैं। वेरी इंपॉर्टेंट वाटर सोर्स की तरह भी आपकी लेक्स जो है वो काम करती हैं। आज एक सवाल वैसे बहुत ही पेचीदा है, it is not from geography. अब आप लोग, क्योंकि मैं उम्मीद करता हूं, उम्मीद क्या करता हूं, मुझे पता है कि आप लोग मैच के अंदर जरूर व्यस्त होंगे, ठीक है। अब जैसे तैसे टाइम निकाल के आए होंगे कि चलो ठीक है सर gc leong तो देख लेते हैं, फिर उसके बाद में मैच का कंक्लूजन होगा तो वो बताना जरूर कि कौन जीतेगा, राइट। चलिए यहां बात कर लेते हैं अब लेक्स के बारे में। <clears throat> देखो लेक जो है कॉमन लाइफ में काफ़ी इंपॉर्टेंट वाटर सोर्स होता है और खासकर ऐसी कंट्रीज जो ट्रॉपिकल इन नेचर है उनके अंदर लेक का इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। कारण उसका सिंपल है, क्योंकि इन कंट्रीज के अंदर इवेपोरेशन काफ़ी ज़्यादा होता है। इवेपोरेशन ज़्यादा होता है तो डेफिनेटली वाटर सोर्सेज की तो हमें रिक्वायरमेंट रहेगी। उन्हीं वाटर सोर्सेज के अंदर एक सोर्स होता है आपका लेक, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये आती है, देखो जो लेक है वो क्या होते हैं, एक टाइप का मैं ये कह सकता हूँ होलो लैंड होती है, ठीक है। होलो लैंड होगी जिसके अंदर वाटर फिलअप हो जाता है। सिंपली एक होलो लैंड जिसके अंदर की वाटर अक्यूमुलेट हो जाएगा वो आपकी लेक कहलाएगी। अब जो वाटर अक्यूमुलेट हुआ है उसके कैरेक्टर के बेसिस पे, ठीक है, ध्यान से सुनना, जो वाटर आपका एक्यूमुलेट हुआ है उसके कैरेक्टर के बेसिस पे कि वो वाटर सलाइन है या वाटर वो फ्रेश है, उसके बेसिस पे हम ये कह सकते हैं या तो आपकी लेक होगी फ्रेश वाटर लेक या फिर आपकी लेक हो सकती है सलाइन लेक, ठीक है। या तो आपकी फ्रेश वाटर लेक होगी या होगा आपका सलाइन लेक होगा, ठीक है, सलाइन या फ्रेश वाटर लेक होगा। पीडीएफ ठीक है आज डाल दी जाएगी, सारी पीडीएफ आपको आज मिल जाएंगी। हाँ, तो या तो सलाइन लेक होगी या फिर आपका क्या हो सकता है फ्रेश वाटर लेक होगी। अब इंपॉर्टेंट चीज पता है क्या है, फ्रेश वाटर लेक का मोस्ट ऑफ द जो सोर्स होता है ना वो होता है river. Most of the time जो आपकी फ्रेश वाटर लेक होती है उसका सोर्स ऑफ वाटर होता है वो होता है रिवर। और जब मैं बात करता हूं सैलाइन की तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपका या तो कोई सी वगैरह रहेगा, ठीक है, या फिर हो सकता है एक ऐसा एरिया जहां पे इवेपोरेशन काफी ज्यादा होता है उसकी केस में भी सैलिनिटी बढ़ जाती है तो वो सैलाइन लेक कहलाती है। जैसे प्लायाज आपने नाम सुना होगा, जहां पे इवेपोरेशन ज्यादा होता है जिन एरियाज में, सम टाइम वो ड्राइनेस हो जाती है, सिर्फ सोल्टी बच जाता तो उनको प्लायाज के नाम से जाना जाता है, जिसके अंदर की सैलिनिटी जो है वो काफी ज्यादा होती है, ठीक है। तो आपको, आप कुछ एग्जाम्पल दे पाएंगे आप क्या कुछ एग्जाम्पल आप दे सकते हैं कि कौन सा एग्जाम्पल ऐसा है कि सर फ्रेश वाटर लेक का है? कोई एग्जाम्पल दीजिए जिसमें लेक जाती हो फ्रेश वाटर लेक। देखिए रिवर का एग्जाम्पल भी साथ में देंगे। वुलर लेक आपको पता है कहाँ है?
I think this is the most beautiful thing. अगर आपको विजिट करना है कि ट्रैवल करना है, कहीं घूमने का विचार अगर बनता है ना आपका, तो वुलर लेक को जरूर देखिए। लेकिन हाँ, जॉब लगने के बाद जाएंगे तो मजा ही अलग लेवल का होगा। तो वुलर लेक कहाँ पे होगी आपका? Wular lake is where? The Wular lake is in J and K, ठीक है। और आपकी झेलम रिवर जो है वो वाटर क्या करती है, आपका पास आउट करती है। तो मतलब ये क्या है, एक फ्रेश वाटर लेक की तरह ही देखने को मिल जाती है। सलाइन लेक, आप कोई भी लेक का एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है। सांबर लेक हो सकती है, इजंट इट? सांबर लेक क्या एक सलाइन लेक है या नहीं है, बताइए। सांबर लेक कहां पे है? सांबर लेक तो माइग्रेटरी स्पीसीज के लिए भी पॉपुलर है, तो सांबर लेक तो डेफिनेटली आपने सुना ही होगा, ये मैं मानता हूं, राइट। तो चलिए अब देखो एक एग्जाम्पल और सुनो यार। लेक के ऊपर हमने एक तो देखा कि फ्रेश वाटर लेक है और दूसरा हमने देख लिया एक डायरेक्शन के अंदर कि एक लेक ऐसी है जो सलाइन है। लेकिन इसके अपोजिट एक और सिचुएशन भी होती है। वो क्या सिचुएशन है? वो कंडीशन ये है कि अगर मान लो लेक का साइज काफी बड़ा है तो कई बार लेक इतनी छोटी हो जाती है कि बहुत ही छोटी, और कई बार इतनी बड़ी हो जाती है कि हमें वो सी के तरीके से नजर आती है। जैसे कि आप कैस्पियन सी का एग्जाम्पल देखो, हम जानते ही कैस्पियन सी के नाम से, but it is a kind of lake, ठीक है। ये क्या देखने को मिलती है? कैस्पियन सी जो है एक आपकी लेक की तरह नजर आती है। अब देखो कुछ लेक क्या होती हैं, काफी डेप्थ पे होती है, मतलब हाई डेप्थ पे होती है, जिन पर लगातार पानी चलता रहता है, तो वो तो होती है परमानेंट लेक, ठीक है, जिन पे इवेपोरेशन ज्यादा नहीं है। लेकिन कुछ लेक ऐसी होती है जिनका वाटर सोर्स तो कोई फिक्स नहीं होता, लेकिन वाटर सोर्स तो उनका फिक्स नहीं होता, बट क्या होगा, लेक जो है उनके अंदर इवेपोरेशन काफी ज्यादा होता है। वाटर सोर्स फिक्स नहीं है, इवेपोरेशन काफी ज्यादा है, तो वो क्या होगी, टेम्परेरी लेक होगी। वो क्या होगी, टेम्परेरी नेचर की लेक होगी, ठीक है। टेम्परेरी नेचर की जो लेक्स हैं वो कहलाएंगी। तो ये कुछ आपका बेसिक नजर आता है जो आपका दिखता है किसमें, लेक्स के अंदर। कई बार क्या होता है, इवन हम ड्रेनेज सिस्टम के बारे में जब पढ़ते हैं, इवन हम पढ़ेंगे भी, जब हम पढ़ते हैं तो हमें ये पता लगता है कि ड्रेनेज सिस्टम में आपकी रिवर जाके क्या करती है, कहाँ पे मर्ज होती है, कहाँ पे एंड अप होती है, किसी वाटर बॉडी में। बे ऑफ बंगाल हो सकता है, अरेबियन सी हो सकता है, कैस्पियन सी हो सकता है। लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं इनलैंड ड्रेनेज जिनके अंदर आपकी जो लेक के अंदर ही रिवर क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। जैसे आपके ग्रेट लेक जो है यूएसए के अंदर, वहां पे आपकी रिवर्स खत्म होती है, तो मतलब वो फ्रेश वाटर लेक बेसिकली नजर आती हैं। Quite simple to understand, that's great. चलिए, तो लेक्स की अगर मैं एक ब्रॉड डेफिनेशन की बात करूं, लेट्स से कि आपके पास कोई क्वेश्चन आ जाता है और क्वेश्चन में आपको लेक के बारे में पूछा जाता है, तो लेक इज नथिंग, एक एरिया होगा छोटा सा जो किससे फील्ड होगा, वाटर से फील्ड होगा, एक डिप्रेस्ड एरिया होगा जो वाटर से फील्ड होगा। हो सकता है surrounded by any of the other part हो, या फिर देखने को मिले कि आपका रिवर से वो क्या हो रहा है, फीड अप हो रहा है, रिवर लगातार क्या कर रही है, वाटर फीड करती जा रही है उसके अंदर, तो आपका लेक कहलाएगा। अब होता क्या है, क्या लेक सर पार्ट होती है ओशन का? नहीं, लेक आपका अलग होती है। कुछ बैरियर बार क्रिएट होगा, कोई सैंड बार क्रिएट होगा, कोई कोरल रीफ होगी आपकी, कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो लेक को क्या करेगा, आपकी ओशन से सेपरेट कर देता है। जैसे चिल्का लेक है, चिल्का लेक जो है वो भी तो सेपरेटेड है ना वाटर से, अरेबियन सी के अंदर थोड़ी है वो, या बे ऑफ बंगाल के अंदर थोड़ी है, सॉरी। तो बे ऑफ बंगाल के अंदर ना हो के क्या है, बीच में बैरियर है, ठीक है, आपका सैंड बार देखने को मिल जाता है, तो सैंड बार वहां पे नजर आता है। तो सम टाइम वो आपका क्या कहलाता है, एक बैरियर बार कहलाता है, कई बार सैंड बार होता है, कोरल से बनाता है, आपका बैरियर रीफ कहलाता है। तो इस टाइप का सिचुएशन यहाँ पे देखने को मिल जाती है, राइट, हम्म, डेफिनेटली। अब सवाल आता है कि सर ठीक है, लेक का कैरेक्टर हमें समझ आया, लेक की टाइप भी हमें समझ आई कि वाटर के बेस पे हम कह सकते हैं फ्रेश वाटर लेक है, या फिर आपकी वाटर के बेस पे क्या होती है, सलाइन वाटर लेक है। लेकिन लेक फॉर्म कैसे होती है, व्हाट इज द वे जिसके थ्रू क्या होता है आपके लेक का फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है, ये सबसे बड़ा सवाल आता है। तो फॉर्मेशन के बारे में अब हम बात करने वाले हैं कि फॉर्मेशन कैसे होता है एक लेक का। देखिए लेक की फॉर्मेशन की अगर मैं बात करूं, ठीक है, लेक की फॉर्मेशन की बात करूं तो काफी सारे एजेंट होते हैं जो लेक की फॉर्मेशन कर सकते हैं, जैसे कि ग्लेशियर हो सकता है, नहीं बिल्कुल हो सकता है। इसके अलावा क्या हो सकता है, रिवर्स हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। इसके अलावा विंड इरोजन भी हो सकता है, डेफिनेटली हो सकता है। मतलब देयर आर मल्टीपल एग्जांपल्स जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसकी फॉर्मेशन के लिए, लेक की फॉर्मेशन के लिए। तो मोस्ट ऑफ द टाइम तो क्या होता है, कोई सिंगल फीचर ही होता है, कोई सिंगल फोर्स ही होता है जो अकाउंटेबल होता है लेक की फॉर्मेशन के लिए। बट कई बार ऐसा भी होता है कि आपके मल्टीपल फोर्सेस, ठीक है, कई बार क्या होता है आपके मल्टीपल फोर्सेस जो हैं वो क्या हो जाते हैं, मल्टीपल फैक्टर एक ही साथ काम करना शुरू कर देते हैं किसी लेक की फॉर्मेशन के लिए। तो सम टाइम इट हैपन्स कि आपकी लेक क्या होगी, सिंगल फैक्टर से बनी है, some time it can be because of the multiple factor, ठीक है। तो क्या होगा, मल्टीपल फैक्टर से भी बन सकती है और आपके सिंगल फैक्टर से भी बन सकती है, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले कौन सी लेक आती है, हम बात करते हैं lake form by the earth movement. भाई अर्थ के मूवमेंट की वजह से अगर कोई लेक फॉर्मेशन हुआ है तो उसके बारे में हम सबसे पहले फोकस कर लेते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि ऐसी लेक जो कैसे बनी है आपके अर्थ मूवमेंट से बनी है, ठीक है, ऐसी लेक जो कि अर्थ के मूवमेंट से बनी है वो आपकी लेक होंगी। तो सबसे पहली लेक आती है आपके पास टेक्टोनिक लेक। अब आई थिंक एवरीवन, ठीक है, you are I think the gem of the geography, तो आप लोगों को जरूर पता है कि टेक्टोनिक लेक का क्या मतलब होता है। टेक्टोनिक के बारे में तो सुना है ना, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, जिसमें हम प्लेट्स के मूवमेंट के बारे में बात करते हैं। In the similar way tectonic plate का मतलब हो गया कि आपका क्या हो गया, जो प्लेट का मूवमेंट होगा उससे जो फ्रैक्चर क्रिएट होता है तो डिप्रेशन आएगा, और जो डिप्रेशन होगा उसके अंदर वाटर जब फिलअप हो जाएगा तो वो क्या कहलाएगा, आपका टेक्टोनिक लेक कहलाएगा। जैसे कि कैस्पियन सी एक टेक्टोनिक लेक है, लेक टीटीकाका एक क्या है आपकी, बेसिकली एक टेक्टोनिक लेक है। मतलब कोई भी जब फ्रैक्चर बाउंड्री होगी ना, जब टेंशनल फोर्स होगा, ठीक है, टेंशनल फोर्स, ठीक है, टेंशनल फोर्स अगर लग रहा है, आपके प्लेट का मूवमेंट हो रहा है, कोई टेक्टोनिक एक्टिविटी जब चल रही है, उस केस में जो लेक फॉर्म होती है वो आपकी क्या कहलाती है, टेक्टोनिक लेक कहलाती है।
उसके अपोजिट एक होता है रिफ्ट वैली लेक, ठीक है। रिफ्ट वैली लेक, आपको रिफ्ट वैली का नाम लेते ही याद आ गया होगा ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली, ठीक है ना। रिफ्ट वैली का नाम लेते ही आपको क्या हो गया होगा, याद आया होगा ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली की। तो वो क्या है आपके ईस्टर्न अफ्रीका में देखने को मिलती है। तो वो क्या है आपका, वो आपके किसकी वजह से बनी है, आपके रिफ्ट वैली की फॉर्मेशन से बनी है। यहां देखो, कई बार क्या होता है आपके फोर्स इस तरीके से लग रहा होता है, जब ये फोर्स लगता है तो क्या होता है आपका दोनों पार्ट, दोनों पार्ट एक दूसरे से दूर चले जाएंगे और जो ये पार्ट है ये नीचे डिप्रेस हो जाएगा। अब डिप्रेस हो गया तो ये तो क्या बन गया, एक होलो पार्ट बनाना। इसमें अगर वाटर फिलअप हो जाता है तो फिर आपकी लेक की फॉर्मेशन हो जाती है, वो आपका रिफ्ट वैली लेक कहलाता है। तो African rift valley is the best example. ऐसे ही डेड सी, डेड सी जो है आपका, आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि वेयर इज डेड सी, ठीक है, where is Dead Sea, comment section में बताना है आपको कि डेड सी कहां पे है। और डेड सी अगर मैं बताऊं ना तो डेड सी इतना लो लेवल पे है, नियरली 1286 फीट की डेप्थ पे है, तो मतलब काफी लो लेवल पे आपका डेड सी देखने को मिलता है। तो रिफ्ट वैली तो डेड सी में भी बनी हुई है, काफी स्ट्रोंग है, तो वो भी आपका एक तरीके से आ, क्या कहलाएगा, आपका लेक कहलाएगा। इसके अलावा आपका एक और लेक है लेक तांगाइका, ठीक है, ये सबसे डीपेस्ट लेक है, वर्ल्ड की सबसे डीपेस्ट लेक है। इसकी डेप्थ है 4700 फीट, मतलब काफी ज्यादा डेप्थ है, बिलो द सी लेवल। इतना ज्यादा सी लेवल से नीचे है तो डेफिनेटली आपका क्या होगा, ये भी एक रिफ्ट वैली की लेक बनती है। ये क्या होगा आपका रिफ्ट वैली की लेक जो है वो बन जाती है। तो इस टाइप से आपकी काफी सारी लेक की फॉर्मेशन यहाँ पे आपको नजर आती है, राइट। अब होता है भाई लेक कैसे फॉर्म हो सकती है? Lake can also be formed by the glaciation. क्या ग्लेशियर से लेक फॉर्म नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है भाई। ग्लेशियर भी क्या करेंगे, अपना इरोजिव एक्शन करते हैं। जब ग्लेशियर इरोजिव एक्शन करेंगे, डेड सी, यस जॉर्डन, तो क्या होगा, जब ग्लेशियर अपना इरोजिव एक्शन करेंगे तो फिर क्या होगा, क्या देखने को मिलेगा? ऑब्वियसली जैसे हमने सर्क वगैरह देखे हैं उस टाइप के लैंडफॉर्म डेवलप होंगे। तो ग्लेशियर का जब ग्लेशियर का जब इरोजन एक्शन होगा, ठीक है, तो ये क्या करेंगे, डिप्रेशन क्रिएट करेंगे। जो डिप्रेशंस इरोजन से बनेंगे उनके अंदर जब वाटर स्टोर हो जाता है तो फिर आपका क्या देखने को मिलेगा, you will get to know कि जब वाटर उनके अंदर स्टोर हो जाएगा तो हमारी आउटकम्स क्या होंगी, द फॉर्मेशन ऑफ लेक। क्योंकि डिप्रेशन के अंदर अगर वाटर, डिप्रेशन के अंदर अगर वाटर फिलअप हो जाएगा तो डेफिनेटली क्या होगा, लेक की फॉर्मेशन हो जाती है, डेफिनेटली बॉर्डर, बॉर्डर के ऊपर है, ठीक है। तो क्या होगा, वो भी लेक की फॉर्मेशन कर सकता है। तो चलिए यहां बात करते हैं दो टाइप के लेक की, एक होगा आपका टान लेक, एक होगा कैटल लेक। टान कैसे फॉर्मेशन होती है? टान लेक की फॉर्मेशन होती है बॉटम ऑफ द ग्लेशियर के अंदर। जब ग्लेशियर पूरा ट्रेवल कर रहा होता है ना, बॉटम के ऊपर क्या होता है, आपके ग्लेशियर की फॉर्मेशन होती है। तो मतलब अगर क्या होगा, जैसे क्रस्ट और ट्रफ बनते हैं ना, क्रस्ट बनता है फिर ट्रफ बनता है फिर क्रस्ट बनता है, तो if the trough is very long, ठीक है, काफी डीप जो है आपका ट्रफ की फॉर्मेशन हो जाती है, तो वो क्या करेगी, आपके लेक की फॉर्मेशन कर लेती है, जिसको क्या बोलते हैं हम, टान लेक के नाम से जानते हैं। तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो ये लेक बनती है ये कब बनती है, जब आपका वैली डीपनिंग चल रहा होता है, ठीक है। ये प्रोसेस क्या होता है, ये वैली डीपनिंग कहलाता है। This process will be name as valley deepening. तो अब आपका जब ग्लेशियर मूव कर रहा होता है तो वो क्या करता है, वैली को कट डाउन करता है और उसको डीप कर देता है, तो इसको वैली डीपनिंग के नाम से जानते हैं। और वैली डीपनिंग क्या होगा, वो बेसिकली आपका लेफ्ट बिहाइंड हो जाता है, एक सर्कुलर आपका होलो क्रिएट हो जाता है। अब सर्कुलर होलो क्रिएट होगा, धीरे धीरे स्नो क्या होती जाएगी, मेल्ट होती जाएगी, तो वो स्नो क्या हो जाएगी, उसके अंदर वाटर की फॉर्म में डिपॉजिट हो जाएगी। जब स्नो वाटर की फॉर्म में डिपॉजिट होती है तो आपका क्या बनता है, जैसे रेड टान बनते हैं, तो टान लेक फॉर्मेशन हो जाता है। अगर ये लॉन्ग एंड डीप है तो उसको हम रिबन लेक के नाम से भी जानते हैं। सिमिलरली ग्लेशियर से ये आपका क्या होता है, कैटल लेक भी फॉर्मेशन होती है। ये क्या होगा आपका, कैटल लेक की फॉर्मेशन होगी। ये होती है आउटवर्ड्स प्लेन पे। आउटवर्ड्स प्लेन का मतलब जब आपका लोअर मोरेन होता है ना, एंड मोरेन जिसको बोलते हैं हम, तो जब एंड मोरेन होता है तो उस केस में क्या होगा, डिपोजिशन होना शुरू हो जाता है। डिपोजिशन, क्योंकि एंड पे जब ग्लेशियर चला गया तो डिपोजिशन होना होगा, लेकिन सर्टेन डिप्रेशंस भी होंगे वहां पे, जो छोटे छोटे डिप्रेशंस होते हैं ना वहां पे, वो वहां पे पानी डिपोजिट हो जाता है, वाटर जो है अक्यूमुलेट हो जाएगा। अब जब वहां वाटर अक्यूमुलेट होगा तो फिर क्या होगा, आपके आउटवॉश प्लेन के अंदर लेक्स बनेंगे जिसको कैटल लेक के नाम से जानते हैं। लेकिन एक चीज याद रखना फ्रेंड्स, कैटल लेक जो होती है वो हमेशा टेम्परेरी होती है, ठीक है, ये कोई परमानेंट लेक नहीं होती, ये बड़े लंबे टाइम तक आपका प्रमोशन नहीं करती, ये बड़े लंबे टाइम तक आपका क्या देखने को नहीं मिलता, इनमें परमानेंसी नहीं होती है, क्योंकि ये आपके लगभग बनती है एंड मोरेन के पास। लगातार डिपोजिशन जब चलता रहेगा सेडिमेंट का तो सम टाइम ये जो होलो डिप्रेशन है वो फिल हो जाता है, ठीक है। अब वो जब फुलफिल हो गया तो ऑटोमेटिक सी बात है फिर तो डिप्रेशन बचा ही नहीं, और बचा नहीं तो फिर तो लेक की फॉर्मेशन का सवाल ही नहीं बचता। लेकिन हाँ, जो आपकी टान लेक होती है ये काफी लंबे टाइम तक चल सकती है, तो वी कैन से कि ये क्या होती है आपकी परमानेंट लेक की फॉर्म में देखने को मिल जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो हमने एक इवेंट पढ़ा था, एक आपका लैंडफॉर्म डेवलपमेंट पढ़ा था, जब ग्लेशियर के बारे में हम बात करते हैं, सर्क के बारे में या टान्स के बारे में। देखो क्या होता है आपके जैसे भाई, जब भी जब भी ग्लेशियर मूव करेगा तो एक स्कूप की फॉर्म में क्या करता है, ये इरोजन करता है। क्या करेगा, एक स्कूप की फॉर्म में आपका इरोजन होता है। जब यहाँ पे एक स्कूप की फॉर्म में इरोजन होगा तो ये अलग-अलग स्कूप्स जो है वो बन जाएंगे। उन स्कूप के अंदर क्या होगा आपका, बेसिकली जो रॉक होलोज बनते हैं, स्कूप बनेंगे तो रॉक होलो बनेंगे, उनके अंदर आइस शीट जो है वो धीरे-धीरे मेल्ट हो जाएगी। जब वो मेल्ट होगी तो फिर आपकी जो फॉर्मेशन होगी उसको भी क्या बोलते हैं, रॉक होलो लेक, ठीक है। रॉक्स के अंदर जो होलो डिप्रेशन क्रिएट हुए हैं, जो स्कूपिंग क्रिएट हुई है, उससे जो लेक्स बनती है वो होलो लेक कहलाती है। ऐसी लेक बन सकती है आपके पास कैसे, मोरेनिक डैमिंग, ठीक है। मोरेन्स की वजह से आपकी लेक की फॉर्मेशन होती है तो वो आपका क्या कहलाएगी, मोरेन लेक कहलाएगी, ठीक है ना। वो क्या कहलाएगी आपका, मोरेन लेक कहलाएगी। ओके, तो इस हिसाब से क्या होगा, कि अगर मैं मोरेन्स की बात करता हूं, ठीक है, तो जैसे ही आपका ग्लेशियर मूव कर रहा है, ठीक है, तो आप ये देखना अगर छोटे छोटे डिप्रेशंस आते हैं तो ग्लेशियर वहां पे स्लो डाउन होगा। जैसे ही कोई चीज स्लो डाउन होती है, मूवमेंट हो रहा है, रिवर है, विंड है, ग्लेशियर है, अगर वो स्लो डाउन होता है तो वो क्या करेगा, रुक जाएगा। और रुकते ही क्या होगा, उसकी एनर्जी जो है बहुत कम हो जाती है, सेडिमेंट होल्डिंग कैपेसिटी कम हो जाती है, सेडिमेंट डिपोजिशन होना शुरू हो जाते हैं। जब सेडिमेंट डिपोजिशन होता है यहाँ पे तो फिर क्या देखने को मिलेगा, एक सराउंडिंग पूरी लेयर बन जाती है जो एक क्या करती है, बैरियर क्रिएट करती है, ठीक है। वो क्या करेगी, एक बैरियर को क्रिएट करेगी। तो बैरियर के अंदर क्या होगा, वाटर अक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा। वाटर जो है आपका फ्रॉम बैकवर्ड साइड वो वाटर अक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ देखो जो ये आपका डिप्रेशन चल रहा था, ग्लेशियर मेल्ट होके शुरू हुआ, तो यहाँ पे क्या हो गया, आपका मोरेन डैम बन गया, ठीक है। It is a kind of depression जो बना, जो आपका सेडिमेंट डिपोजिशन हुआ कम एनर्जी की वजह से, वो एक मोरेन डैम बनाता है। डैम मतलब कोई ऐसा स्ट्रक्चर जो काफी ऊंचा होगा, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे क्या होगा, काफी सारा ग्लेशियर जो है वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। जब वो मेल्ट होगा तो ये लेक की फॉर्मेशन कर देता है, मोरेन डैम्स के नाम से इसको हम जानते हैं। अब ऐसी ही आपकी लेक बन सकती है किसकी वजह से, ग्लेशियर के डिपोजिशन की वजह से भी। भाई डिपोजिशन से भी तो आपके लैंडफॉर्म बनते हैं, और डिपोजिशन से लैंडफॉर्म बनेंगे तो फिर लेक की फॉर्मेशन क्यों नहीं हो सकती, ऑब्वियस सी बात है लेक की फॉर्मेशन भी हो सकती है, राइट। और यही लेक होते हैं, बिल्कुल सही बात है। अर्पिता ने बोला है कि the lake that burst during the Uttarakhand disaster is also example of glacier lake, definitely definitely, ठीक है। तो मतलब यस, इस टाइप की लेक जो है वो फॉर्मेशन होती है। इसीलिए तो कई बार क्या होता है ना, देखो हमें ये लगता है जैसे उत्तराखंड रीजन में कई बार फ्लड आ जाती है, हम क्या देखते हैं कि यार इतना तो रेनफॉल नहीं हुआ, लेकिन एक्चुअली वो पहले से ही फॉर्मेशन था, ठीक है ना। एक्चुअली वो फॉर्मेशन लेक की पहले ही हो चुकी थी, वो पहले से ही ओवरफ्लो थी। अब क्या हुआ, जैसे ही ऐसा कोई ग्लेशियर मेल्ट हो जाता है, ग्लेशियर टूट जाता है, तो आउट ऑफ द सडन क्या होगा, वो वॉल्यूम ऑफ वाटर क्या होगा, फ्लो कर जाएगा। उसी को क्या करेंगे आपका आउट ऑफ द सडन, हम, हमें लगता है कि यार एकदम से कैसे पानी आ गया, एकदम से पानी इस तरीके से आता है जब ग्लेशियर आपका मेल्ट हो जाता है और उसके अंदर डिप्रेस होगा तो डेफिनेटली वो वाटर को फोर्स करेगा to move in the forward direction. तो डिपोजिशन की बात करते हैं, देखो क्या होगा जब ग्लेशियर आपका मूव करके आ रहा होता है, जब लो लैंड पे पहुंचता है, ठीक है, जब आपका ग्लेशियर लो लैंड पे पहुंचेगा तो फिर क्या होगा भाई, आपके माउंटेनियस एरिया है, कहीं पे आपका बैरियर क्रिएट होगा, कहीं पे आपका डिप्रेशन क्रिएट होंगे। तो डिप्रेशन के अंदर, लो लैंड के अंदर आपका वाटर क्या हो जाएगा, डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। लो लैंड के अंदर आपका वाटर जो है वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। तो वो बेस्ट एग्जाम्पल बन जाता है किसका, लेक्स जो फॉर्म होते हैं ग्लेशियर के डिपोजिशन की वजह से। ऐसा मोस्टली कहाँ होता है, आपके शिवालिक के पास में, ठीक है। हिमालयाज की अलग अलग रेंज है, राइट, जैसे कि trans Himalayas, great Himalayas, middle Himalayas, Shivalik Himalayas. तो शिवालिक वाला पार्ट जो है उसको कट करने के बाद में रिवर कहाँ पहुंच जाती है, प्लेन एरिया में। तो उससे पहले जो लेक फॉर्मेशन होती है वो कैसे होती है आपकी, lake due to deposition. Deposition होता चला जाएगा, वो एक बैरियर की तरह अगेन बिहेव करेगा, लोअर एरियाज के अंदर वाटर का डिपोजिशन चलता चला जाएगा और लेक्स की फॉर्मेशन होगी। लेकिन ये जो लेक्स हैं ये परमानेंट नहीं होती, ये लेक क्या करती हैं, अपने पाथ को चेंज करती रहती हैं। ये लेक क्या करेंगे, अपने डेस्टिनेशन को चेंज करती रहेंगे। क्यों, जितना ज्यादा डिपोजिशन होगा उतना ही रिवर का पाथ चेंज हो जाएगा। जैसे रिवर का पाथ चेंज होगा फिर से लेक की आपकी पोजीशन जो है वापस से चेंज हो जाएगी। तो it is quite simple, right. हाँ, चलिए अब लेक की बात करते हैं जो वोल्केनिक एक्टिविटी से बन सकती हैं। क्या लेक वोल्केनिक एक्टिविटी से भी बन सकती हैं? Is it so? Really? Definitely. देखो क्या होता है यार, आपने सबने सुना होगा वोल्केनिक वेंट के बारे में, ठीक है, वोल्केनिक वेंट के बारे में। यहां पे क्या होता है, कुछ कौन से आपका फॉर्मेशन हो जाती है माउंटेन्स की, और यहां से लावा लगातार बाहर निकल रहा होता है। आप मुझे एक बात बताओ, अगर आउट ऑफ द सडन यहां पे ब्लास्ट हो जाता है, एक तो चीज मुझे यही बता देना, ब्लास्ट कौन से टाइप के वोल्केनो में होता है, एंडेसाइटिक या बसाल्टिक? दो टाइप के लावा होते हैं आपके, एक होता है एंडेसाइटिक लावा, एक होता है बसाल्टिक लावा। आप बताइए मुझे कि कौन से टाइप के लावा के अंदर ब्लास्ट हो सकता है? Definitely this is good, andesitic type of lava के अंदर क्या होता है, ब्लास्ट हो सकता है। अब ब्लास्ट होगा तो डेफिनेट सी बात है क्या होगा, एक डिप्रेशन क्रिएट हो जाता है, ठीक है। आउट ऑफ द सडन जब ब्लास्ट होगा तो डिप्रेशन क्रिएट होगा, और उस डिप्रेशन के अंदर क्या होता है, वाटर जो है वो अक्यूमुलेट हो सकता है, राइट। तो आपका जब डिप्रेशन क्रिएट होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, बेसिकली वो क्रेटर के नाम से कहलाता है, ठीक है, उसको बोलते हैं क्रेटर। अब क्या होता है, लगातार लावा बाहर निकल रहा था, राइट, लगातार लावा बाहर निकल रहा था, क्रेटर की फॉर्मेशन हो चुकी थी। थोड़ा टाइम ऐसा होगा ना कि बिल्कुल नीचे होलो सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी, और उसके ऊपर अगर बाहर से फोर्स लगा तो वो क्या हो जाएगा, नीचे सबमर्ज भी तो कर जाएगा, क्योंकि नीचे वाला पार्ट तो होलो हो चुका है। जब वो सबमर्ज करेगा तो उसके केस में क्या फॉर्मेशन हो जाती है, काल्डेरा की। तो सबसिडेंस, अगर क्रेटर का सबसिडेंस होगा तो काल्डेरा की फॉर्मेशन होगी, और अगर इसमें पानी डिपॉजिट हो गया, वाटर अक्यूमुलेट हो गया, तो ये काल्डेरा लेक की फॉर्मेशन कर देगा। जैसे कि लेक टोबा है, ठीक है, लेक टोबा है, तो lake Toba is the best example किसके लिए, आपके काल्डेरा लेक के लिए। ऐसे ही होता है आपका लावा अगर मान लो ब्लॉक हो गया है, ठीक है, यहां पे देखो भाई, मान लो आपके किसी, किसी भी एरिया में लावा फ्लो करना शुरू किया, ठीक है, जब लावा लगातार फ्लो करता जा रहा था तो जब वैली रीजन से लावा जाएगा तो वो ब्लॉक हो जाएगा एक पाथ पे। जब वो ब्लॉक होगा तो क्या करेगा, out of the sudden solidify होना शुरू हो जाएगा। जब वो सॉलिडिफाई हो जाएगा तो वो बैरियर क्रिएट करेगा, बैरियर, और जब वो बैरियर क्रिएट करता है तो फिर से वाटर उसमें अक्यूमुलेट हो सकता है, राइट। बैरियर क्रिएट करेगा तो क्या हो सकता है आपका, फिर से वाटर जो है वो अक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा। वंस वाटर स्टार्ट अक्यूमुलेटिंग तो फिर क्या होगा आपका, वापस से एक डैम की फॉर्मेशन होगी, एक वैली फॉर्मेशन होगी, और आपका क्या हो जाएगा, डेफिनेटली एक लेक की फॉर्मेशन हो जाएगी। यस बताइए विनेश, क्या डाउट है, व्हाट इज द डाउट? हाँ, lake Toba, okay. Next is lakes that are due to the subsidence of volcanic land, ठीक है। देखो क्या होता है, देखो लगातार जब वोल्केनिक इरप्शन होता है, मेनली जहां पे आपके एक्टिव वोल्केनो होते हैं, can you give me example जहां पे सबसे ज्यादा एक्टिव वोल्केनो होते हैं? Can you give me some of the example जहां पे सबसे ज्यादा एक्टिव वोल्केनो होते हैं? डेफिनेटली जैसे इंडोनेशिया का, अकी ने बात किया है इंडोनेशिया के बारे में, लेकिन इंडोनेशिया है कहां पे, इंडोनेशिया वाला पार्ट है कहां पे बताइए? I think we can say it is a ring of fire. नहीं, क्या हम ये नहीं कह सकते कि रिंग ऑफ फायर रीजन में है?
और रिंग ऑफ फायर रीजन का मतलब पैसिफिक प्लेट पे लगातार क्या चलता चला जाएगा, पैसिफिक प्लेट पे लगातार क्या होता जाएगा आपका, बेसिकली इरोजन चलता चला जाएगा। जब इरोजन लगातार चलता चला जाएगा तो उस केस में मुझे क्या देखने को मिलता है, जब आपका इरोजन या वॉल्केनिज्म, सॉरी लगातार जब वॉल्केनिज्म चलता चला जाएगा तो फिर क्या होगा, माउंटेन्स की फॉर्मेशन होगी, फिर से वॉल्केनिज्म होगा, लगातार माउंटेन फॉर्मेशन होगी, तो वेट जो है वो बढ़ता जाएगा, ठीक है, वेट जो है वो बढ़ता चला जाएगा क्योंकि माउंटेन्स फॉर्म हो रहे हैं, लेकिन नीचे तो हॉलो डिप्रेशन बन रहा है ना। एक टाइम ऐसा आएगा कि जो ये इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हुआ है वो इक्विलिब्रियम ब्रेकडाउन हो जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा कि ये जो इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो रखा है, जो स्ट्रांगनेस है, जो स्ट्रेंथ है, वो क्या हो जाएगी, ब्रेकडाउन होगी। और जैसे ही वो ब्रेकडाउन हुई, जैसे ही वो ब्रेकडाउन हुई वैसे ही क्या फॉर्मेशन हो जाएगी आपके लेक की फॉर्मेशन, क्योंकि वो क्या करेगा, डिप्रेशन बनाएगा। तो वो डिप्रेशन जो है आपके लेक की सबसिडेंस की वजह से बनते हैं। तो मल्टीपल जो है आपके रिंग ऑफ फायर रीजन में ये लेक्स देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये थे रीजन कुछ जिसकी वजह से लेक फॉर्मेशन होता है। हालांकि there are certain more reasons जिसको हम आने वाली कंडीशन के अंदर, आने वाली डिस्कशन के अंदर फिर से इन्वॉल्व करेंगे। अब जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहता हूं। If you guys are preparing for civil services exam then definitely what do we have? We have live foundation batch for you, ठीक है। If you want to join it then you can use the code Kapil live. 14th November से आपका Batch स्टार्ट हो रहा है, तो अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाने के लिए you can take admission. Yes, if you want to search for geography optional, क्योंकि ज्योग्राफी ऑप्शनल काफी ज्यादा स्कोरिंग भी है, डायग्राम से रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं, तो अच्छे मार्क्स आराम से फेच कर सकते हैं। That batch is also starting from 14th November. You can take admission and classes will be conducted from the 14th November. आपकी ज्योग्राफी ऑप्शनल की स्ट्रेटेजी और सब चीजें कॉम्प्रिहेंसिव वे से डिस्कस करेंगे और अपनी 14th नवंबर के बाद में क्लासेस को रिज्यूम करेंगे। ओके, चलिए यस, इस सेशन की पीडीएफ वो मैं डाल दूंगा आपको कपिल भारद्वाज ऑफिशियल पे, पहले वाले चैप्टर्स की भी मिल जाएगी, यहाँ पे प्लेलिस्ट भी आपको इसकी मिल जाएगी, complete playlist will be available, आपके पूरे gc leong की अवेलेबल होगी, कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव डिस्कशन हम करेंगे। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो कपिल डॉट भारद्वाज 2022 पे आप डायरेक्टली मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज मैं जाते जाते आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि इंडिया के अंदर मोस्ट सलाइन लेक कौन सी है, ठीक है, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। इंडिया में मोस्ट सलाइन लेक कौन सी है, सबसे ज्यादा सैलिनिटी जिस लेक में देखने को मिलेगी, वो आपको कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है। Okay, thank you very much, all the very best with location, नाम नहीं लोकेशन भी। Okay, thanks a lot.